हेलो दोस्तों, welcome to the channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी अपने कुछ नए पौधे और कुछ नए गमलों की शॉपिंग जो मैं करके लाई हूं। और इन सब का मैं आपके साथ प्राइस भी बताऊंगी आपको, ताकि अगर आप भी जाते हैं शॉपिंग करने के लिए प्लांट्स की या फिर Pots की तो आपको हेल्प हो जाएगी। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर है ये मेरा स्पाइडर प्लांट, और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा सुंदर प्लांट लगता है और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी प्लांट भी है। और इस प्लांट में बहुत सारी वैरायटी भी आती है, लेकिन मैं ये वाली वैरायटी लेकर के आई हूँ। इसमें जो बीच की लीव्स है वो ग्रीन होती है और जो साइड की जो हल्की हल्की सी वाइट का इसमें टिंट होता है, काफ़ी ज़्यादा ये सुंदर लगता है देखने में। और इस टाइम पे भी नर्सरी में इसकी कई वैरायटी भी देखने को मिल जाएगी। एक फुल ग्रीन वैरायटी भी आती है और एक लाइट ग्रीन भी आती है, तो बहुत सारी वैरायटी भी देखने को आपको मिल जाएगी। इस प्लांट को दोस्तों अगर हम हैंगिंग बास्केट में लगाते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा दिखने में सुंदर लगता है। और हम एक अगर ये प्लांट लेकर के आते हैं तो इसे हम कई प्लांट बना सकते हैं इसके बेबी प्लांट के थ्रू, और ये बहुत ही अच्छे से हमारे पास चलते रहता है। और प्राइस की बात करें इसकी तो ये मुझे सिक्सटी रुपीज़ का मिला है। उन्होंने इसमें बिल्कुल भी बार्गेनिंग नहीं किया, सिक्सटी का ही बोला था उन्होंने और सिक्सटी का ही मुझे मिला ये। तो ये काफ़ी हेल्दी था तो मैंने इसे ले लिया है। ऐसे इस तरीके के ब्लैक कलर के ऐसे पॉली बैग में आया है और बहुत ही अच्छा ये प्लांट है, हेल्दी सा है बिल्कुल। और नेक्स्ट जो प्लांट है वो है दोस्तों ये hibiscus का प्लांट। ये हाइब्रिड वाली hibiscus है। काफ़ी ज़्यादा मुझे इसका कलर जो था वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगा, बिल्कुल पिंक है और जो अंदर में के साइड में रेड कलर का है और इसका जो शेप है काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगता है देखने में। और इसमें बहुत सारे बर्ड्स भी आ रहे हैं। तो आप hibiscus के प्लांट में दोस्तों कोशिश करें कि ऐसा प्लांट ले जिसमें कि कली बन आई हुई रहे, तो वो हेल्दी प्लांट हो जाता है हमारे लिए। और ये थोड़ा सा बड़ा सा पॉली बैग में आया है इस तरीके के, और ये भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी है और इसमें बहुत ज़्यादा ये सुंदर कलर भी था तो मैंने इसे ले लिया है। और इसका जो प्राइस था ये था वन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ का, वन सिक्सटी का बोला उन्होंने और इसमें बस टेन रुपीज़ छोड़ा है, मतलब ये वन फिफ्टी का मुझे मिला है। तो ये भी काफ़ी हेल्दी प्लांट लगा मुझे और बहुत ही अच्छा है। hibiscus तो बिल्कुल हार्डी प्लांट है, अगर हम इसे एक बार लगाते हैं तो कई सालों तक हमारे पास ये इसी तरीके से चलता रहता है। और ये एक हाइब्रिड वाला hibiscus लिया है मैंने। तो ये दो हो गए मेरे प्लांट्स। और यहाँ पर मैंने कुछ गमले लिए हैं। तो ये एक छोटा गमला मैंने लिया है, इसमें मैं कोई लकी बैम्बू इंडोर रखने के लिए प्लांट लगाऊंगी। और ये ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा छोटा सा है बिल्कुल, और ये करीबन छः से सात इंच का ये गमला होगा मुझे लगता है। बहुत ही अच्छा गमला ये इंडोर्स के लिए अगर आप रखना चाहते हैं तो इसको हम रख सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। और नेक्स्ट जो गमले हैं वो ये दो, ये स्टैंड वाले गमले जो मैं हमेशा ही लेकर के आती हूँ।
और इसमें के मैं दो लेकर के आई हूँ, दोनों hibiscus मैं इसी में लगाऊंगी क्योंकि ये थोड़े बड़े हैं साइज़ में और ये करीबन बारह इंच का या चौदह इंच का ये गमला होगा। और दोस्तों इनके प्राइसेस के बारे में बात करें तो ये छोटा वाला जो है ये फोर्टी रुपीज़ का था, तो इसमें फाइव रुपीज़ छोड़ा तो थर्टी फाइव का मुझे ये मिला है। और ये जो दोनों बड़े वाले गमले हैं ये फिफ्टी फाइव का मुझे मिला है। ऐसे इसका जो प्राइस है वो सिक्सटी फाइव रुपीज़ है। तो मैं हमेशा ही वहाँ से लेती रहती हूँ, इसलिए मुझे टेन रुपीज़ का टेन रुपीज़ दोनों में मतलब छोड़ा है उन्होंने। तो इन ये प्लांट शॉपिंग और कुछ मैंने गमलों की शॉपिंग की है। और आने वाले दोस्तों वीडियोस में मैं अभी आपको इन सब का रीपॉटिंग और इनकी केयर किस तरीके से हम करेंगे वो सारे वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और दोस्तों अभी धीरे धीरे और भी वीडियोस आएंगे, इन सब के फर्टिलाइज़र के ऊपर बहुत सारे वीडियोस आएंगे और मैं इन सबको किस तरीके से केयर करती हूँ। और दोस्तों अभी जैसा कि ठंड का मौसम आने वाला है तो और भी मैं आपके साथ प्लांट शॉपिंग भी शेयर करूँगी। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।